विधानसभा चुनाव में हार जाने के बाद सुरेंद्र पाल सिंह टीटी ने राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के पद से अपना इस्तीफा दे दिया है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने राज्यपाल कलराज मिश्र को टीटी का इस्तीफा भेज दिया है, जिसे स्वीकार भी कर लिया गया है। मंत्री बने हुए उन्हें महज आठ दिन ही हुए थे। उन्होंने अभी तक अपना कार्यभार भी नहीं संभाला था। श्रीकरणपुर विधानसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी और राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार सुरेंद्रपाल टीटी को कांग्रेस के रुपिंदर सिंह कुन्नर ने ग्यारह वोटों से हरा दिया है। बता दें कि सुरेंद्रपाल सिंह टीटी को विधायक बनने से पहले ही बीजेपी की सरकार ने राज्य में मंत्री बना दिया था। राजस्थान में ऐसा पहली दफा हुआ है जब किसी विधायक को विधायक बनने से पहले ही मंत्री बना दिया हो और वो चुनाव हार गए हों। नवंबर में हुए राजस्थान के विधानसभा चुनाव में श्रीकरणपुर सीट पर कांग्रेस के प्रत्याशी के निधन के कारण ये चुनाव टल गया था। जीत के बाद रुपिंदर कुन्नर भावुक हो गए। उन्होंने अपने पिता गुरमीत की तस्वीर के सामने मत्था मत्था टेका और रो पड़े। उन्होंने कहा कि यह चुनाव सरदार गुरमीत सिंह कुन्नर ही लड़ रहे।